सबसे पहले आप सभी मऊ के दर्शकों का, अपने श्रोताओं का और मऊ की सभी जनता का मैं प्रणाम करता हूँ।
मैं अभिषेक मिश्रा आप सभी श्रोताओं को बताना चाहेंगे कि जब हमें याद आता है आज से पंद्रह अठारह साल पहले जब कभी एक बहुत छोटा था माही मृदुल, तो इनके अंदर बचपन से ही वो चीज़ें हुआ करती थी।
जी।
छोटे थे तो पिताजी इनके, मुझे लगता है आपके पिताजी गुरु आपके रहे हैं बचपन से उनके अंदर, मैं उनको बहुत पहले से जानता हूँ।
जी, बिल्कुल।
और अपने यहाँ रतनपुरा के, हमारे जो हमारा गृह क्षेत्र है रतनपुरा के, और रतनपुरा के आपका निवास पड़ता है, तो बचपन से लगाव रहा।
अच्छा। नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल।
मैं देखा बचपन से आपके अंदर वो चीज़ें थी, मैं आपको तब से देख रहा हूँ जब आप छोटे थे। आज मुझे खुशी होती है कि हमारा वो पंडित माही मृदुल जो कल का बच्चा हुआ करता था, आज गायन क्षेत्र में एक अजीब मील का पत्थर साबित हो रहा है। तो इस क्षेत्र में कैसे आप, मतलब किस अपनी प्रतिभा को कैसे निखारे, आप बताएंगे?
नहीं, इसके लिए लगातार जब छोटे थे तब से रिकॉर्डिंग वगैरह देखते आ रहे हैं, पिताजी के स्टूडियो में होती थी और उन्हीं से उनसे ही सब कुछ सीखा गया, कैसे गाना है, कैसे गा क्या करना है। और मऊ से बाहर परफॉर्मेंस देते हैं तो ये लगता है कि नहीं वी आर प्रोफेशनल, हम लोग प्रोफेशनल हैं, गाना गा रहे हैं। लेकिन जब मऊ में गावा ना तो केहू बगल में बैठल रहेला, वो समझा देला कि माही तनी ऐसन गावा, तो उसे बड़ा कुछ सीखे के मिलल कि यार ना ऐसे ना ऐसे कल जाए, ऐसे ऐसे कल जाए। तो सीखत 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 आज लगत बा आज कुछ थोड़ा बहुत जो भी बनल बानी जा, ये सब कुछ हमके लगत बा कि पूरी मऊ की जनता का मैं योगदान बा, सबकर योगदान बा, सबसे कुछ ना कुछ सीखला का प्रयास कर ले बन जा। भैया।
जी, अभी हम बात कर रहे थे अठारह साल पहले की। मुझे याद है मऊ में तब भी एक आपके पिताजी श्री संजय पांडे जी के स्टूडियो उस समय भी बनाए थे जब ऑडियो क्षेत्र की रिकॉर्डिंग हुआ करती थी, वीडियो अपने यहाँ मऊ जनपद में नहीं था।
जी। जी भैया। नहीं था।
लेकिन उस समय भी आ, सर संजय पांडे जी उस समय मऊ में एक आयाम बना के आए हुए थे, यहाँ ऑडियो रिकॉर्डिंग हुआ करती थी मऊ में।
जी भैया।
अब वो स्थितियाँ बदली, परिस्थितियाँ बदली, दौर बदले, लेकिन उन्होंने अपने को भी अपडेट किया। हम यह बड़ी खुशी का विषय है, हम इस बात को बड़े बधाई देंगे और धन्यवाद के आपको पत्र भी देंगे।
जी।
आपने पिता के उस चीज़ को बढ़ाया आगे। आज हमारे जनपद में आप स्टूडियो का शुभारंभ भी करने जा रहे हैं, यह बताएंगे स्टूडियो में क्या क्या आप किस तरह के कार्यक्रम करने जा रहे हैं?
जी जी। नहीं, आप सभी लोगन के बता दी कि अभी हमनी के जहाँ बैठल बानी जा, ये महर्षि स्टूडियो का कंट्रोल रूम बा और यहाँ से अब जल्द ही इसके इसका उद्घाटन ओपनिंग होने जा रहा है। और इसके लिए यहाँ से ये कोशिश की गई है कि ऐसी म्यूज़िक, ऐसे गाने बनाए जाएं जो हर घर में बजे, सभी लोग अपने पूरे परिवार के साथ बैठ के सुने। ऐसे कोई शब्द, कोई ऐसी गाने, कोई ऐसी गीत ना बने जेके अवॉइड करे समाज, जे समाज खातिर हमने के खातिर बेकार होके ओकर कोनो बुरा प्रभाव पड़े। इसलिए इसी सोच के साथ और यहाँ के कलाकारों को सबसे बड़ी बात कि अच्छी रिकॉर्डिंग के लिए बाहर जाना पड़ता था, तो इसके लिए कोशिश किया गया कि नहीं मऊ में ही ऐसी व्यवस्था हो जो हम लोग को बाहर न जाना पड़े, दर दर जाके दिल्ली में, बनारस में चार दिन पहले स्टूडियो के बाहर बैठे हुए हैं, तो थोड़ा बड़ा बुरा लगता था भैया।
अपने स्टूडियो को डेवलप किया गया और आज एक बड़ी अच्छी व्यवस्था लगभग बन गई बा आप लोगन के आशीर्वाद से।
जी, बहुत खुशी हुई इस बात पे कि आप जो है मऊ में उस आयाम को जो मुंबई और बनारस में जाके जो लाइन में लगे रहते थे, कई दिनों तक पहले जाते थे, आज आप मऊ में खुशी खुशी हुई इस बात पे कि आप लेके मऊ में स्टूडियो बना हुआ है। एक चीज़ और है, सबके आम जनता के बीच में जब हम जाते हैं तो बड़े लोगों में ये चर्चा का विषय कौन है माही मृदुल, तो ये एक चीज़ का बड़ा आमतौर पर भोजपुरी भाषा में कहल जाला के है माही मृदुल, तो ये चीज़ के बड़ी चर्चा रहेला। एक बारे में थोड़ा सा आप अपनी बारे में छोटा सा जीवन परिचय बताते हुए हम इहो चाहब कि तो एगो चीज़ एक काम करा, मतलब अपने जीवन में अभी तक जितना गाना तार गावल आयल हुई, जिस तरह का सामाजिक कुरीति पे देश हित में या इस तरह के, हम दो चार लाइन में तरह से सुनल चाहब वो चीज़ के।
माही मृदुल के आई किसी बताई, <laughs> लेकिन हमके लगत बा जहाँ तक कि एगो मऊ जिला का एक सामान्य लड़का जैसे सभी लोग हैं, सब लोग करत बा। आ, हमनी का ये सोचल गइल कि गाने सभी लोग गाते हैं, कुछ ऐसे गाने गाए जाए जिसका कुछ सार्थक समाज पे असर पड़े, प्रभाव पड़े, और इसी को लेकर के देश के लिए कई सारे गाने गाए। जो सामाजिक कुरीतियाँ थीं उनके खिलाफ मैंने गाना गाया। और जैसे जल्दी छठ पे, छठ पे छठ हम लोग खातिर बहुत बड़े एक पर्व बा। छठ पे सब लोग बेटा खातिर, लड़के के लिए हमेशा ये व्रत रहते थे, लेकिन ऐसे ही मुझे लगा कि एक ऐसा परिवार है, एक ऐसी माँ है जो अपनी बेटी के लिए व्रत रखती हैं, और ये गाना भ्रूण हत्या के खिलाफ था एक तरह से। और हम दो लाइन सुना दी का आपके?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सुनाइए।
अच्छा, गीत रहे कि जैसे दिहलो दुई दुई लइकवा सूरज और चान न हो। उनके दो बच्चे हैं, दो उनके बेटे हैं, लेकिन अभी भी उस माँ के अंदर ये है इच्छा कि मेरी एक बेटी रहे। गाना का बड़ी सुंदर लाइन पिताजी ही लिखे थे और इसको मैंने गाया था। जैसे दिहलो दुई दुई लइकवा सूरज और चान न हो, वैसे दे द गोदी में लइकियों करके कन्यादान न हो। कि हर मुंह घुमा के तोपों का पाक की ओर मुड़ा दो। मोदी जी से एक निवेदन किया गया कि मुंह घुमा के तोपों का पाक की ओर मुड़ा दो, पाकिस्तान उड़ा दो मोदी जी, पाकिस्तान उड़ा दो, पाकिस्तान उड़ा दो मोदी, पाकिस्तान उड़ा दो।
का- किसको अपना श्रेय देंगे इन चीज़ों पे कि कौन है आपके गुरु जिनसे इतनी सीख मिलती है आपको और यहाँ तक पहुँचने की आपको मिल- सीख मिली?
देखिए सबसे बड़ी बात मैं खुल के बता दूं कि इसका श्रेय सब कुछ जाता है हम लोग की परंपराओं को। मैंने कभी किसी के ऐसे गाने नहीं गाने के प्रयास किए जो कि लोकगीत है। लोकगीत भी गाना है तो वैसे गाने जो हम लोग की परंपरा शुरू से जुड़े आ रहे हैं।
लोकगीत तरह तरह के गीत होला जौन हमनी के जन्म से अब ये हम लोग के सोलह संस्कार होते हैं, तो सोलह संस्कारों में उस हर संस्कार के अपने अपने गीत बधे हुए हैं। तो उस चीज़ों को मैं ज़्यादा से ज़्यादा छूना चाहता हूँ, अपनी परंपराओं की गाने को जो हम लोग की परंपरा शुरू से जुड़े हुए हैं, ऐसी गीतों को लेके, या फिर ऐसे गाने गाओ जिसका कोई मुद्दा हो, जिसका कुछ समाज पे सार्थक असर पड़े। तो मैं अपने भाइयों से जो भी कला में काम कर रहे हैं, कला क्षेत्र में, उन सबसे निवेदन भी करना चाहता हूँ कि आप इस फील्ड में अगर काम कर रहे हैं तो गाइए, हर टाइप के गाइए। मनोरंजन बहुत ज़रूरी है, मनोरंजन के लिए तरह तरह का गाना गावल जा सकेला, लेकिन बीच बीच में ऐसा भी गीत बनत रहे जेकर समाज पे कोनो बुरा असर ना पड़े, सार्थक असर पड़े, और गीत का कोनो सार्थक मीनिंग होके। गुरु तो जिन्होंने मुझे संगीत सिखाया मेरे पिताजी श्री संजय पांडे जी, और रोल मॉडल वो सभी लोग हैं जो ऐसे गाने गाते हैं जो हमारे घर परिवार में बज सके। मनोज तिवारी जी हैं भोजपुरी में, गोपाल राय जी हैं, भरत शर्मा जी हैं, मदन राय जी हैं। मदन राय जी अपने हमेशा आते जाते रहते हैं। ऐसे लोग भोजपुरी के लिए मुझे लगता है कि ये लोग आइडल हैं और ये लोग मेरे भी आइडल हैं। कि इन लोग के गाने सुनने के बाद लगता है कि नहीं, हम कुछ सुने हैं, कुछ ऐसे ऐसा हमके प्रयास करके चाहिए कि हम ऐसा गाएं। अगर हिंदी की बात करते हैं तो हिंदी में भी बहुत सारे गाने हैं, बहुत सारे गायक लोग हैं जिनके हम हमेशा गायक गीत सुनते रहते हैं। गज़ल वगैरह में कुछ गुलाम अली साहब कोई शान ही नहीं है, जगजीत सिंह सर।
कोई एक गज़ल सुनाएंगे?
गज़ल एक गज़ल मैं सुना रहा हूँ आपको, मैं गाया था, यूट्यूब पे है, मोहब्बत में मुझको तुम कितना ठगे हो। ओकर दो लाइन बा जो हमारे बहुत करीब बा, ओके सुनाओ बानी। हम्म, पल भर की प्रीत तुझे बेवफा सताएगी, जब तुम्हें अकेले में मेरी याद आएगी। पल भर की प्रीत तुझे बेवफा सताएगी, जब तुम्हें अकेले में मेरी याद आएगी। माही मृदुल के तुम कितना सगे हो, मोहब्बत में मुझको तुम कितना ठगे हो। थोड़ा सा प्यार तुमसे क्या मांग दिया मैं, खुद को खुदा तुम समझने लगे हो। थोड़ा सा प्यार। आपके बता दें कि अभी तो फ़िलहाल पिछले दो दिनों से शूटिंग एक मेरे भोजपुरी एल्बम की यहाँ पे मऊ में ही अपने हुई है, जिसका नेम है मऊ का डान। क्योंकि वो एक फिल्म का प्रोजेक्ट है और उसको अभी उसका टाइटल सॉन्ग शूट किया गया है, उसमें विपिन भैया के निर्देशन में काम हुआ है। और वो एक डान जो है वो कैरेक्टर है, पॉजिटिव कैरेक्टर है कि एक लड़का है वो काम करता है समाज के लिए, लेकिन उसको लोफर वाला जो इमेज बन गई बा ओकरी वजह से उसको मऊ का डॉन बोला जा रहा है। और वो उस गाने की शूटिंग अभी कंप्लीट हो गई है। इसके बाद लगातार मेरे यहीं स्टूडियो से अब तक काम हुई और लगातार कई एल्बम हैं जो आप लोग को सुनने को जल्द ही मिलेंगे। और साथ ही मैं साथ ही साथ अपने बाकी अन्य साथी कलाकारों से भी यही निवेदन करना चाहूँगा, आग्रह करब कि हमेशा ऐसे गाने बजें कि बने कि जो हमने के हर घर में बजे, सब लोग सुने, एक मनोरंजन के साथ साथ एक संदेश, अच्छा मैसेज भी लोगों तक पहुंचता रहे। अ, मऊ आजकल के सभी सुधी पाठकों, दर्शकों, जो भी मऊ आजकल के जरिए हर मऊ की न्यूज़ आप लोगों तक पहुंचती रहती है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि आ, आ, आगे भी ऐसे ही मऊ जनपद के अपनी हर, हर खबर, हर न्यूज़ जानने के लिए चैनल से जुड़े रहें, सब्सक्राइब करें और साथ ही ढेर सारा प्यार चैनल को देते रहें। धन्यवाद।